नमस्कार, स्वागत है आप सबका मोटिवेशन is my motto में और मैं हूँ Pragati Vishwa. तो आज के इस खास वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं एक खास प्रोडक्ट का, जो है योगर्ट मशीन। सर्दियों में दही जमाना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, क्योंकि परफेक्ट दही जमता ही नहीं है। लेकिन ये मशीन दावा करती है कि सर्दियों में भी आपका दही बहुत ही बढ़िया जमाएगी विथ प्रॉपर न्यूट्रिशनल वैल्यू। तो चलिए बिना देर किए इस प्रोडक्ट की फटाफट से अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि ये प्रोडक्ट वाकई में काम का है या फिर नहीं। जैसे ही आप इस प्रोडक्ट को खोलेंगे तो आपको सबसे पहले इसमें दिखेगा यूजर मैनुअल, जिसे पढ़कर आपको इस प्रोडक्ट के बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन आसानी से समझ में आ जाएगी। फिलहाल हम इस प्रोडक्ट के बारे में बात करें तो ये प्रोडक्ट काफ़ी लाइट वेट है, प्लास्टिक का बना हुआ है और ये जो कंटेनर मेरे हाथ में है ये है स्टील का। इसकी कैपेसिटी है 900 ml, यानी कि करीब एक लीटर के आसपास। इस पूरे प्रोडक्ट का वेट बहुत कम है, बहुत ही लाइट वेट है, तो काफ़ी कन्वीनियंट है और ज़्यादा टेक्निकलिटीज में है नहीं, सिर्फ एक ही पावर का बटन है। और ये आप देख रहे हैं ये है तार जिसे लगाकर हम इसे चलाने वाले हैं। तो इस तार की लेंथ भी ठीक ठाक है, तो आपको इसे स्विच के आसपास ही कहीं रखना पड़ेगा। तो ये थे इस प्रोडक्ट के एक्सटर्नल फीचर्स। चलिए इसे फटाफट से यूज़ करके भी देख लेते हैं। लेकिन यूज़ करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम इस बर्तन को पहले धो लेंगे अच्छी तरह से, क्योंकि आप सब जानते हैं कि हम इंडियंस बिना बर्तन को धोए कभी भी यूज़ नहीं करते, उसमें कुकिंग तो बिल्कुल ही नहीं करते। तो ढक्कन और ये स्टील वाला जो हमारा कंटेनर है इसे हम अच्छी तरह से धो के सुखा लेंगे, इस तरह से असेंबल कर लेंगे और उसके बाद ही इसमें हम डालेंगे दूध। तो दही जमाने के लिए हम लेंगे दूध जो कि रूम टेम्परेचर पे है, यानी कि ना तो ठंडा है और ना ही गर्म है। इसके बाद इसमें हम डालेंगे तीन से चार टेबलस्पून दही, ताकि अच्छी तरह से हमारा दही जम सके। तो दही डालने के बाद हमें अच्छी तरह से इसे मिक्स करना होगा, जैसे हम नॉर्मल दही जमाते वक्त करते हैं। तो बस अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम इसे ढकेंगे और बस इसे जाकर स्विच के पास लगा देंगे, पावर को ऑन करेंगे और इसे हम रेस्ट पे छोड़ देंगे करीब आठ से नौ घंटे के लिए। देखिए इस मशीन में बेसिकली एक कॉइल लगी है और ये जो कॉइल है वो दूध के टेम्परेचर को मेंटेन करती है। क्योंकि मैं खुद माइक्रोबायोलॉजी बैकग्राउंड से हूँ तो मैं आपको एक बात बहुत क्लियरली बता सकती हूँ कि दही जब जमता है तो फर्मेंटेशन होता है और इस प्रोसेस के लिए टेम्परेचर का करेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। तो अगर टेम्परेचर करेक्ट होगा तभी दही परफेक्ट जमेगा और जब दही परफेक्ट जमेगा तभी उसकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो प्रॉपर हो पाएगी। अदरवाइज बहुत सारे लोग ये दावा करते हैं कि हम दही को आधे घंटे में और एक घंटे में जमा देंगे। तो देखिए इस तरह के झूठे बातों पर और झूठे वीडियोस पर कभी भी मत जाइएगा। और अगर कोई गलती से जमा लेता है तो उसमें टेस्ट और न्यूट्रिशनल वैल्यू मिसिंग होती है, तो इस तरह के दही को खाने का कोई फायदा नहीं होता है।
फिलहाल हमें 9 घंटे तक इस दही को रेस्ट दे दिया है। तो चलिए इसे चेक करते हैं कि वाकई में ये काम करता है या नहीं। स्विच ऑफ किया है, खोल के देखते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी मॉइस्चर आ गया है ऊपर और दही की अच्छी अच्छी सी खुशबू आने लगी है, तो यानी कि बढ़िया सा सेट हो गया है। मैं पास से दिखाती हूँ आपको कि कैसा रिजल्ट आया है। तो आप देख सकते हैं कि पास से दही एकदम बढ़िया सा सेट हो गया है, लेकिन इस दही को मैं अभी कट नहीं करूंगी। ये टिप मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ। देखिए, दही आप किसी भी प्रोसेस से जमाएं, चाहे आप गर्मियों में जमाएं चाहे सर्दियों में जमाएं, जब भी आपका दही जम जाए उसके बाद उसे आप ना 2-4 घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रखिएगा। और उसके बाद जब आप इस दही को कट करेंगे तो आप देखिएगा कि इसका टेस्ट भी बेटर आता है और इसका जो टेक्सचर है वो भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो मैं भी दही जमने के बाद इसे 2-4 घंटे के लिए फ्रिज में रखूंगी और उसके बाद दिखाऊंगी कि आपको कैसा रिजल्ट आया। फिलहाल लग बहुत बढ़िया रहा है ये। दही को फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। चलिए फटाफट से कट करके दिखाती हूँ कि कैसा रिजल्ट आया। और आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया और परफेक्ट दही जमा है। तो ये दही बहुत ही ज़बरदस्त जमा है, आप देख सकते हैं। तो ये प्रोडक्ट मेरी तरफ से डेफिनेटली येस है। अगर आप सर्दियों में दही जमाना चाहते हैं प्रॉपर न्यूट्रिशनल वैल्यू के साथ, तो इस प्रोडक्ट को आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। अब बात करेंगे मेंटेनेंस की, तो मेंटेनेंस काफ़ी आसान है। ये जो स्टील का कंटेनर है इसे आप नॉर्मल बर्तनों की तरह से धो सकते हैं। और इसका ये जो प्लास्टिक वाला लिड है ना, इसे हल्के गर्म पानी के साथ किसी डिटर्जेंट को लगाकर धो दीजिएगा ताकि ये अच्छी तरह से क्लीन भी हो जाए और इसमें किसी तरह की स्मेल भी ना आए। तो आप इसे अच्छी तरह से धोकर क्लीन करके रख सकते हैं। और नीचे वाली बॉडी तो देखिए गंदी होती ही नहीं है, तो इसे आप नॉर्मल कपड़े से पोंछ कर रख सकते हैं। तो इसकी मेंटेनेंस काफ़ी ईजी है। अब बात करेंगे इसके प्राइस की, तो मैंने इसे ऑनलाइन ख़रीदा है अमेज़ोन से करीब साढ़े पाँच सौ रुपये में। अगर आप भी इसे ऑनलाइन ख़रीदते हैं तो आपको ये पाँच सौ रुपये से लेकर नौ सौ निन्यानवे रुपये तक आसानी से मिल जाएगा। और ये आपको अलग-अलग कलर्स में भी ऑनलाइन आसानी से मिल सकता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग अपने पसंद का प्रोडक्ट ऑनलाइन आसानी से खरीद सकते हैं। इसके अलावा जब भी ऑनलाइन शॉपिंग करें तो 2-3 वेबसाइट्स पे प्राइस कंपेयर कर लीजिएगा ताकि आपको एक अच्छी डील मिले। एक और ज़रूरी बात जो आपको बिल्कुल नहीं भूलनी है और वो ये कि जैसे ही प्रोडक्ट आपके हाथ में आए आप इस प्रोडक्ट को प्रॉपर यूज़ करके देख लीजिएगा ताकि आपको पता चल जाए कि ये प्रोडक्ट प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं, ताकि कोई डिफेक्टेड पीस <laughs> आपके हाथ में ना आए। अदरवाइज आपकी अगर रिटर्न पॉलिसी निकल गई तो आपके सारे पैसे बर्बाद हो सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। I hope आज का वीडियो आपके काम आया होगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बेशक कितने भी व्यस्त रहिए।